प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे I को अर kab padhte hai, I ko अर kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में, यदि किसी शब्द के अंत में I R E साथ में आते हों, यदि किसी शब्द के अंत में I R E साथ में आते हों तो वहाँ पर I को अर पढ़ा जाता है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द के अंत में I R E साथ में आते हों तो वहाँ पर I का उच्चारण अर किया जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है, यहाँ पर देखिए I R E साथ में हो तो हमें I का उच्चारण अर करना है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा फा यर। य में अ है और रो को रो पढ़ेंगे। देखिए फायर में अर का उच्चारण हो रहा है, फायर में अर का उच्चारण हो रहा है। ठीक उसी प्रकार इसे पढ़ेंगे वायर, इसमें भी अर का उच्चारण हो रहा है। फिर इसे पढ़ेंगे हायर, इसमें भी अर का उच्चारण हो रहा है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द के अंत में I R E साथ में आते हों तो वहाँ पर I का उच्चारण अर किया जाएगा। जिस प्रकार यहाँ I को अर पढ़ा जा रहा है, ठीक उसी प्रकार यहाँ भी I को अर पढ़ा जा रहा है। क्यों? क्योंकि शब्द के अंत में I R E साथ में आ रहे हैं। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, I को अर kab padhte hai। यदि किसी शब्द के अंत में I R E साथ में आते हैं तो वहाँ पर I को अर पढ़ा जाता है। जैसे कि यहाँ पर शब्द के अंत में I R E साथ में आ रहे हैं, तब हम इसे पढ़ रहे हैं फायर। ठीक उसी प्रकार इसे पढ़ रहे हैं वायर। ठीक उसी प्रकार इसे पढ़ रहे हैं हायर। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.